जो भी कहिए, चाइनीज ब्रांड हो या नॉन चाइनीज ब्रांड हो, रियलमी हो या शाओमी हो या हो सैमसंग, सबको मुंह तोड़ जवाब दिया है ये micromax. जब से micromax का दो स्मार्टफोन आया है, सिर्फ लॉन्च हुआ है, अभी तक सेल में नहीं आया, अब से ही खलबली खलबली है खलबली तो हो चुका है हर एक के नजर में micromax हीरो। सपोर्ट करना चाहिए इंडियन ब्रांड को। और अभी जो न्यूज आपको मैं देने वाला हूं वो तो Leaks हैं, पर ये जो micromax का in note 1 और 1B आया था उससे भी पहले ये Leaks आया था उसके बारे में, तो Leaks को एक्सेप्ट करना चाहिए। micromax के तरफ से Note Pro 5G आ रहा है, उसके कुछ डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा। मेरा नाम है सुमन, तो चलून शुरू करा जाक। जब से ये micromax का दो स्मार्टफोन लॉन्च हो चुका है ना, जो micromax का in note 1 और 1B, तब से मानो या ना मानो हर एक ब्रांड को थोड़ा सा झटका लग गया है। और ये जो micromax का और अपकमिंग जो प्रोडक्ट है वो तो काफी बेहतर लगा मुझे। मीडियाटेक के जो हीलियो जी नाइन्टी फाइव वो भी आएगा, और मीडियाटेक डायमेंसिटी जो प्रोसेसर वो भी आएगा, और मीडियाटेक के साथ जो micromax इस ब्रांड का पार्टनरशिप तो हो चुका है, काफी बुलंद हो चुका है। तो micromax का जो in note 1 और in 1b, ये तो आपको अनबॉक्सिंग देखने को मिलेगा मेरे चैनल पे। पर जो और एक गुड न्यूज आ चुका है micromax की तरफ से, देखिए जो को फाउंडर मिस्टर राहुल शर्मा, उनको ये पूछा गया था, अच्छा ये जो in note 1 और 1b यही स्टॉप है या आगे जाके कुछ और भी प्रोडक्ट्स आएगा? तो राहुल शर्मा ने डायरेक्ट यही कहा है, नहीं भाई ये जो in note 1 है ये तो शुरुआत है और आगे जाके और भी तगड़ा तगड़ा स्मार्टफोन आपको मिलने वाला है और नोट से भी ज्यादा मिलने वाला है। तो भैया ये भी Leaks आया था in note 2 आएगा, और अब ये थोड़ा सा कंफर्म न्यूज आया है micromax का one of the cheapest 5G smartphone आने वाला है। और अगर ये होता है भैया समझो शाओमी गया, रियलमी गया और क्या क्या गया।
ও মা গো টুরুলাও।
तो micromax का जो इन सीरीज के अंदर नोट 1 प्रो या Note Pro 5G आएगा, इसमें कहा जा रहा है जो आपको डिस्प्ले मिलेगा ना वो 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। क्या भाई micromax, आपने तो टाइम भी नहीं लिया, आया और धूम मचाया, धूम मचा ले। उसी के साथ यहां पे micromax ने और एक कहा कि भाई देखिए हमारे साथ जो, अ, ब-, जो, अ, मीडियाटेक है इसका पार्टनरशिप है, इसीलिए मीडियाटेक का जो चिपसेट है ना डायमेंसिटी के अंदर 720, 800, 1000 सीरीज, इसी जो प्रोसेसर हैं इसके साथ भी हम आएंगे। और ये काफी ज्यादा चांस है या तो 720 या तो 800 सीरीज के साथ micromax का स्मार्टफोन आएगा। और जो अपकमिंग स्मार्टफोन आएगा वो होगा 5G एक स्मार्टफोन, और इसका प्राइस भी आपको 20,000 के अंदर ही देखने को मिलेगा। क्या ये फ्लैगशिप स्मार्टफोन होगा? क्योंकि micromax ने यह भी कहा था कि हम फ्लैगशिप स्मार्टफोन को भी यहां पे लॉन्च करेंगे। भैया सपोर्ट करेंगे हम, क्योंकि ये जो चाइनीज ब्रांड है, चाहे वो शाओमी चाहे वो रियलमी, भाई तंग कर दिया है। उसका फ्लैश सेल देखो, उसका ब्लैक मार्केटिंग देखो, उसका प्राइस हाइक देखो, क्या गजब का है। और भैया एक आपसे अनुरोध है, और एक वीडियो आएगा मेरा Indian brand versus Chinese brand, वो जरूर देखना। और कहीं ना कहीं अगर आपके दिल में, हाँ दिल, दिल में, आपके दिल में ये सपोर्ट करने के लिए एकदम हो रहा है ना, तो सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को पुश करके ऑल कीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऑनेस्ट रिव्यू मिलता है, अनबॉक्सिंग मिलता है, सब कुछ मिलता है। और Dosto Micromax का जो ये स्मार्टफोन आएगा ये कैमरा में भी जबरदस्त होगा। बाय the way ये तो Leaks हैं, पर Leaks in note 1 और in 1b के तरफ से भी आया था, पर Leaks तो सामने आया, प्रोसेसर वगैरह सब कुछ मिल गया है। तो ये जो in note 1 प्रो या note pro 5G आ रहा है, ये तो तय है 5G smartphone आपको मिलेगा micromax की तरफ से, और ये आपको 2021 में आपको मिल जाएगा। और पहले मंथ पे ही आपको शायद जनवरी फरवरी के महीने पे मिल जाएगा, पर दिसंबर के महीने पे आपको दो स्मार्टफोन और भी मिलने वाला है micromax के तरफ से। तो ये था कुछ न्यूज जो micromax के तरफ से आया है, यानी ये जो कुछ Leaks वो micromax की तरफ से नहीं, ये तो लीकर्स जो हैं, लीकस्टर्स जो हैं, उन्होंने कहा। और micromax का जो को फाउंडर राहुल शर्मा, उन्होंने तो क्लियर कह दिया था कि हम नोट सीरीज के ऊपर भी स्मार्टफोन ले आएंगे, और इतना जल्दी सही में आगे जा रहे हो बॉस। तो आज के लिए इतना ही, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको जरूर पसंद आया है। धन्यवाद।